दोस्तों, Mutual Funds plan के अंदर वैसे तो बहुत सारे फंड मिलते हैं जिसमें आप निवेश करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि Mutual Funds के अंदर अगर आप कम टाइम में और कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो आप किस plan के अंदर पैसे को निवेश करेंगे? क्योंकि Mutual Funds के अंदर जब हम निवेश करते हैं तो बहुत सारे सवाल हमारे मन में होते हैं। पहला कि हम कहाँ पर निवेश करें, क्योंकि साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा हमें Mutual Funds के अंदर plan मिल जाते हैं। दूसरा सवाल कि हम कम से कम पैसे निवेश करके कैसे बड़ा फंड बना सकते हैं, या फिर हम Mutual Funds के अंदर एसआईपी के थ्रू हर महीने पैसे निवेश करें या फिर लमसम। दोस्तों, ये वो सवाल है जब हम Mutual Funds में पैसे को निवेश करते हैं तो सबसे ज़्यादा हमें परेशान करते हैं। इसके अलावा एक और सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने होता है कि Mutual Funds के अंदर हमारे पैसे पर कितना रिस्क है, क्योंकि हम अपने जो भी कमाई के पैसे निवेश करते हैं चाहते हैं कि वो पैसे बिल्कुल सुरक्षित भी रहें और उस पर हमें एक बड़ा फंड भी मिल जाए। लेकिन दोस्तों, Mutual Funds plan के अंदर सबसे पहले आपका जो पैसा है वो इक्विटी के अंदर निवेश किया जाता है। इस बात को आपको अच्छे से समझना है। Mutual Funds के अंदर आपको शॉर्ट टर्म में हमेशा करेक्शन मिलेंगे। जब भी आप Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो आपका जो नज़रिया है वो कम से कम 10 से लेकर 15 साल का होना चाहिए, तभी आप म्यूचुअल फंड से एक बड़ा फंड बना सकते हैं। क्योंकि जैसे आपने देखा होगा कि पिछले एक साल से लगातार Mutual Funds के अंदर काफ़ी अच्छा एक रिटर्न मिला था, लेकिन पिछले एक महीने के अंदर Mutual Funds में लगातार करेक्शन है, जिसका इम्पैक्ट आपको सारे ही Mutual Funds पर दिखाई देगा। और दोस्तों, इस करेक्शन से हमें एक बात समझ आती है कि अगर हम Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश कर रहे हैं, इन शॉर्ट टर्म के करेक्शन के लिए हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए, तभी आप Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अब बात आती है कि हम Mutual Funds के अंदर पैसे किस तरह से निवेश करें जिससे हम एक बड़ा फंड बना पाएं। दोस्तों, अगर आपके पास लाखों रुपए निवेश करने के लिए नहीं है, अगर आपकी जॉब है और आपकी इनकम कम है, कोई बिजनेस करते हैं उससे भी कोई ज़्यादा बड़ा अमाउंट आप नहीं कमा पाते हैं, तो आपके लिए एसआईपी ऑप्शन काफ़ी अच्छा रह सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपको कम से कम पैसे निवेश करने हैं और उसी से आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन लमसम उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहता है जिनके पास एक साथ कहीं से 20, 25 या चालीस हज़ार रुपये का फंड आया है और वो उसे निवेश करके एक बड़े फंड बनाने का टारगेट रखते हैं, तो वो भी कम से कम पैसे निवेश करके कुछ टाइम के लिए अगर छोड़ देते हैं तो उससे वो एक बड़ा फंड बना लेते हैं। लेकिन दोस्तों, साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा plan में से आपको कौन सा plan पिक करना चाहिए? आज हम आपके लिए एक ऐसा plan लेकर आए हैं दोस्तों, जिस plan ने पिछले एक साल की अगर हम सिर्फ रिटर्न की बात कर लें तो आप चेक करेंगे कि रिटर्न सत्तर परसेंट से ज़्यादा है, जबकि फ्यूचर में इस plan के अंदर आपको एक शानदार ग्रोथ मिल सकती है। क्योंकि दोस्तों, पीएसयू जो कंपनीज होती हैं उनके अंदर हमें पिछले कुछ टाइम से एक काफ़ी बेहतरीन ग्रोथ देखने के लिए मिली है और आने वाले टाइम में पीएसयू फंड्स के अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। ऐसा ही ये फंड है पीएसयू सेक्टर का, जिसके अंदर अगर आप एसआईपी चाहें तो कम से कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं, या फिर लमसम भी इस फंड के अंदर आप निवेश करके अपने किसी भी टारगेट को पूरा कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इस plan का पूरा रिव्यू करेंगे और कैलकुलेशन करके भी समझेंगे कि कैसे आप निवेश करके एक करोड़ रुपए फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों ये plan है Aditya Birla Sun Life PSU equity fund direct plan growth, यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा है वो जो पीएसयू कंपनीज हैं देश की, उनके अंदर ही पैसे को निवेश किया गया है। यानी कि जिन कंपनियों में गवर्नमेंट की इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी है, पब्लिक अंडरटेकिंग कंपनी, उनके अंदर ही इस म्यूचुअल फंड plan के पैसे को निवेश किया गया है। लेकिन दोस्तों इस plan ने लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी ज़बरदस्त दिया है। ऑल टाइम में आप चेक करेंगे तो फंड का रिटर्न 33% से ज़्यादा है, जबकि चार साल से ज़्यादा इस फंड को हो चुके हैं। तब से लेकर अब तक लगातार फंड ने कमाल का रिटर्न दिया है। लेकिन अगर हम पिछले तीन साल की भी बात कर लें तो 42% रिटर्न है, लेकिन एक साल में आप चेक कर सकते हैं कि 91% से ज़्यादा फंड का रिटर्न है। लेकिन एक महीने के करेक्शन की वजह से फंड के अंदर नेगेटिव में रिटर्न है, जिस करेक्शन की हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था। दोस्तों Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टर्म में हमेशा आपको करेक्शन मिलेंगे, लेकिन अगर आपका टारगेट है लॉन्ग टाइम निवेश करने का, तभी आप म्यूचुअल फंड से एक बड़ा फंड बना सकते हैं। यहाँ पर रिटर्न बहुत ज़्यादा है, यानी कि 33%। इतना रिटर्न हम एक्सपेक्ट नहीं करते म्यूचुअल फंड plan से, लेकिन आने वाले टाइम में आपको सिर्फ 22% का रिटर्न मिल जाता है। अगर आप एसआईपी के थ्रू ज़्यादा नहीं, सिर्फ पच्चीस सौ रुपये मंथली निवेश करते हैं तो क्या आप इससे एक करोड़ रुपये फंड बना सकते हैं? या फिर अगर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं, आप सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये लमसम निवेश करते हैं, तो क्या इससे भी आप एक करोड़ रुपये का फंड बना पाएंगे? पहले ये कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद इस फंड की कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल्स चेक करेंगे। दोस्तों ये है एक एसआईपी कैलकुलेटर। यहाँ पर हम बात करते हैं कि आप पच्चीस सौ रुपये मंथली एसआईपी स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर 22% का रिटर्न हम एक्सपेक्ट करते हैं इस फंड से, और आप स्टार्टिंग इस पैसे को निवेश करते हैं पाँच साल के टाइम पीरियड के लिए, तो इसमें आप एक लाख पचास हज़ार यानी डेढ़ लाख रुपए निवेश करके पाँच साल में दो लाख चौहत्तर हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें एक लाख चौबीस हज़ार रुपये का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप दस साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो आप एसआईपी के थ्रू तीन लाख रुपए निवेश करके दस लाख नवासी हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें रिटर्न सात लाख नवासी हज़ार रुपये होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पंद्रह साल तक इस एसआईपी को कंटिन्यू करते हैं तो साढ़े चार लाख रुपए का आप निवेश करके एसआईपी के थ्रू पैंतीस लाख पंद्रह हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें तीस लाख रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप निवेश करते हैं बीस साल तक के लिए तो आप यहाँ पर छः लाख रुपए एसआईपी के थ्रू निवेश करके एक करोड़ सात लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर आपका टारगेट एक करोड़ रुपए से ज़्यादा फंड बनाने का है, बीस साल में आप एक करोड़ रुपए बना चुके हैं, तो दोस्तों पच्चीस साल में अब आपको कंपाउंड रिटर्न से तीन करोड़ इक्कीस लाख रुपए का फंड मिल सकता है, इसमें तीन करोड़ चौदह लाख रुपए रिटर्न। लेकिन अगर आप तीस साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो नौ लाख रुपए कुल एसआईपी के थ्रू निवेश करके आप नौ करोड़ साठ लाख रुपए तक फंड भी बना सकते हैं।
लेकिन दोस्तों अगर आपका टारगेट है सिर्फ लमसम पैसे निवेश करने का और आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है, आप सिर्फ अस्सी हज़ार रुपये निवेश करते हैं, बाईस परसेंट रिटर्न अगर आपको मिलता है तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप 10 साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो इससे आप पाँच लाख चौरासी हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और पाँच लाख का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप पैसे को निवेश करते हैं यहाँ पर 20 साल के लिए तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास अब पैसे होंगे बयालीस लाख अड़सठ हज़ार रुपये अस्सी हज़ार का निवेश करके। लेकिन अगर आपका टारगेट एक करोड़ रुपये फंड बनाने का है तो आप 25 साल तक अगर अस्सी हज़ार रुपये निवेश करके छोड़ देते हैं तो इससे भी आप एक करोड़ पंद्रह लाख रुपये का बड़ा फंड बना सकते हैं और इसमें एक करोड़ चौदह लाख रुपए का रिटर्न होगा। जबकि दोस्तों अगर हम इस plan के एनएवी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की बात करते हैं तो यह है thirty three rupees forty one पैसे। फंड साइज की बात करें यानी ए यू एम एस फंड का तीन हज़ार तीन सौ उनतीस करोड़ रुपए है। मिनिमम एस I P के थ्रू सौ रुपये और लमसम में आप पाँच हज़ार से कम से कम निवेश कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों Mutual Funds plan के अंदर एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो है म्यूचुअल फंड की होल्डिंग। यहाँ पर जो स्टॉक हैं वो पीएसयू सेक्टर की बेहतरीन कंपनी 45 शामिल है। अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें ONGC, NTPC, State Bank of India, Coal India, Bank of Baroda, Power Grid Corporation, GAIL India, यानी कि दोस्तों ये बेहतरीन क्वालिटी की कुल मिलाकर 45 कंपनीज हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की, तो यह है 0.54% का, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर ही आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती हैं। जबकि दोस्तों Mutual Funds के अंदर रिटर्न पर एक साल से पहले 15% का टैक्स आपको देना होता है और एक साल के बाद अगर आपको एक लाख से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तो 10% एल टी सी जी टैक्स आपको देना होता है। दोस्तों अगर हम फंड मैनेजमेंट टीम की बात करते हैं तो इस फंड को धवल गाला 2022 से और धवल जोशी 2022 से मैनेज कर रहे हैं। अगर हम आदित्य बिरला एएमसी की भी बात कर लेते हैं तो दोस्तों इस एएमसी के पास तीन लाख छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का यूएम है। फंड हाउस की रैंक टोटल एसेट के हिसाब से इंडिया में फोर्थ नंबर पर है और फंड हाउस काफ़ी पुराना है, Aditya Birla Sun Life mutual fund house. तो दोस्तों आदित्य बिरला के इस बेहतरीन plan के अंदर पीएसयू सेक्टर में अगर आप म्यूचुअल फंड में पैसे निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप लमसम पैसे निवेश करके भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं या फिर एसआईपी के थ्रू निवेश करते रहने से भी आपको एक बड़ा फंड मिल सकता है। लेकिन Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टर्म में करेक्शन आते रहते हैं, इसके लिए आपको हमेशा तैयार रहना है। लेकिन अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टाइम निवेश करने का है तो म्यूचुअल फंड से आप एक बड़ा फंड आसानी के साथ बना सकते हैं। ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।